दलित सशक्तिकरण के डॉक्टर अंबेडकर के सपने को साकार करने की मुहिम छेड़ने वाले Kanshi Ram का जन्म 15 मार्च 1934 को दलित रविदासी सिख पृष्ठभूमि के परिवार में हुआ था। सरदार Hari Singh और माता Bishan Kaur के घर Punjab में जन्मे Kanshi Ram जी ने अपना राजनीतिक सफर का आधार 1956 में डीआरडीओ में अनुसूचित जाति जनजाति के एक आंदोलन में ही तय कर लिया था। इसके बाद 1978 में उन्होंने दलितों और पिछड़ों के संघर्ष के लिए BAMCEF की स्थापना की। राजनीतिक चेतना के लिए उन्होंने डीएस फोर की स्थापना की, जिसे बाद में उन्होंने Bahujan Samaj Party में तब्दील कर दिया। Kanshi Ram ने देश के राजनीतिक ताने बाने पर एक मशहूर किताब चमचा युग लिखी, जिसने दलितों में राजनीतिक चेतना के संचार का काम किया। 1977 में Kanshi Ram के संपर्क में आई मायावती को उन्होंने 2001 में अपना राजनीतिक वारिस घोषित किया। मायावती Kanshi Ram की उस शुरुआती टीम का हिस्सा रही जब सन उन्नीस सौ चौरासी में Bahujan Samaj Party की स्थापना की। Kanshi Ram होशियारपुर से 11वीं Lok Sabha के लिए चुने गए, साथ ही वे Uttar Pradesh के Etawah से भी Lok Sabha के लिए चुने गए। दलित राजनीति को सत्ता की दहलीज तक पहुंचाने वाले काशी जी का देहांत 9 अक्टूबर 2006 को नई दिल्ली में हृदयघात के चलते हुआ। देश में Kanshi Ram जी को हमेशा देश की राजनीति में एक महान दलित राजनेता और सामाजिक चिंतक के रूप में याद किया जाता रहेगा। Sudhir Yadav, DD News, Delhi.